Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ methi का पराठा। methi का पराठा आप सब्जियों के साथ खा सकते हैं, दही के साथ, चटनी के साथ और चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश methi को ले लिया है, आप देख सकते हैं। तो इसे मैं पहले कट कर लेती हूँ। तो आप इसे पहले कट कर लें। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं। तो इस तरीके से चॉपर बोर्ड पर रख करके इसको हम बारीक से कट कर लेंगे। इस तरीके से चाकू से एकदम बारीक कट कर लेना है। तो सारे methi को भी आपको भी इसी तरीके से कट कर लेना है। अब मैं देखिए एक बर्तन में मैंने सारे methi को कट करके रख लिया है, बिल्कुल बारीक है। अब मैं इसमें पानी डाल करके मैं अच्छी तरीके से वॉश कर लूँगी methi को। आप पहले भी धो सकते हैं, मैंने बाद में धोया है। जितना भी इसका कचरा होगा, धूल मिट्टी होगा, वो निकल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, मैंने methi को अच्छी तरीके से धो लिया है। अब मैं इसका masala तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है चार लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का। इसे हम कूट लेंगे। इसे अच्छी तरीके से कूट लीजिए। देखिए अच्छी तरीके से कूटने के बाद अब मैं इसे आटा में डाल दूँगी। तो सबसे पहले हम यहाँ एक बर्तन में आटा को निकाल लेंगे। तो मैंने डेढ़ कप आटा लिया है और साथ में मैं ले रही हूँ दो चम्मच यहाँ पर बेसन, स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच जीरा और हाथ से क्रश करके मैंने यहाँ पर डाल दिया है Ajyain को। Ajyain को इस तरीके से डालेंगे तो अच्छा फ्लेवर आएगा। तो अब इसमें डाल दीजिए सूखे मसालों में एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच कश्मीरी red chili powder. अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कूटा हुआ masala अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का। और साथ में डाल दीजिए एक चम्मच शुद्ध देसी ghee। अगर ghee नहीं है तो ghee के जगह पर आप ऑयल भी डाल सकते हैं, रिफाइंड ऑयल। अब इसे अच्छी तरीके से मिला लीजिए। मिलाने के बाद मैं इसमें अब डाल रही हूँ methi के पत्ते को। तो methi के पत्ते को डालने के बाद अच्छी तरीके से इसे मिला लीजिए आटे के साथ में। अच्छी तरीके से मिलाने के बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक dough बना के तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आप इसका dough बना के तैयार कर लें।
तो देखिए फ्रेंड, हमारा डो बन के तैयार है। इसी तरीके से सॉफ्ट डो लगा लेना है। डो लगाने के बाद अब हम इसे चिकना करने के लिए इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा, करीब आधा चम्मच मैंने ऑयल को डाला है, मैंने रिफाइंड ऑयल को डाला है। इसे डालने के बाद अच्छी तरीके से चिकना कर लीजिए। तो आटा को चिकना करके थोड़ी देर तक सेट होने के लिए हम कपड़े से ढक करके रख देंगे। आटा हमारा सेट हो गया है, मैं कपड़े हटा के दिखाती हूँ। आप चलिए इसका एक लोई तोड़ लें। लोई तोड़ने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से गोल कर लेंगे हाथों से। देखिए इस तरीके से सारे लोई को हम तोड़ करके हम रख लेंगे। गोल गोल बना करके हम पेड़े के तरह बना करके रख लेंगे। तो देखिए इसी तरीके से रख लेना है। अब मैं इसे चकले पर मैं नहीं बेलूँगी, मैं फ्लैप पर बेलने जा रही हूँ। तो पहले मैंने इस तरीके से आटा को लगा लिया है लोई में। अब इस तरीके से बेलन से मैं बेल दूँगी। इस तरीके से बेलने के बाद इसमें थोड़ा सा ऑयल को यहाँ पर घी को लगा लें। हाथों से इस तरीके से चारों तरफ से स्प्रेड कर दें और इस तरीके से मैं मोड़ दूंगी। मैं चौकोर टाइप का मैं यहाँ पर पराठा बना रही हूँ। और थोड़ा सा इस पर आटा को छिड़क करके हम इस तरीके से इसका हम पराठा बना करके तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से बेल लेना है। मैं पास से दिखाती हूँ, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी बेल लेना है फ्रेंड। या फिर आपको जो शेप देना है वो शेप में आप पराठे को बेल लें। तो मैंने यहाँ पर तवे को चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें पराठे को डाल दूँगी। पराठे को डालने के बाद मैं इसे पलट दूँगी थोड़ी देर के बाद। तो देखिए मैंने पलट दिया है। अब मैं इसमें घी लगा रही हूँ। आप चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं। इस तरीके से चारों तरफ घी को हम स्प्रेड कर देंगे। शुद्ध देसी घी से ये पराठा बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। देखिए फ्रेंड, मैंने पराठे को पलट दिया है। अब मैं फिर से पलटने के बाद तुरंत मैं इसमें घी लगा रही हूँ, जो कि हमारा पराठा बहुत ही अच्छा बन के तैयार हो। तो देखिए हमारा पराठा में कितना अच्छा कलर आ गया है, आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी लग रहा है और यकीन मानिए बहुत टेस्टी बनता भी है। इस तरीके से आप अगर घर में बनाते हैं तो बहुत पसंद आएगा आपको। तो देखिए हमारा पराठा बनके तैयार हो गया है, बिल्कुल पास से मैं दिखा रही हूँ, बहुत ही टेस्टी है। तो इसी तरीके से दूसरे भी पराठे को हम बना लेते हैं। एक चौकोर टाइप का मैंने बनाया है तो एक त्रिकोण टाइप का मैं बनाऊंगी। तो देखिए फिर से मैंने लोई को ले लिया है और इस तरीके से बेल लिया है और इसमें मैंने घी को लगा दिया है। इस तरीके से हम इस पराठे को फिर से हम बेल लेंगे। मैं दो तरह के पराठे बना के दिखा रही हूँ आपको। बिल्कुल इस तरीके से भी आप बना करके घर में खा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, मैंने पराठे को बेल लिया है। फिर से मैं तवे पर मैं डाल देती हूँ। तो देखिए पराठे को हम डाल दिए हैं तवा पर। तो अब हम इसे पलट देंगे। पलटने के बाद फिर से हम इसमें घी को लगा देंगे। फिर हम इसे पलट देंगे। फिर से हम इसमें तुरंत घी को लगा देंगे। इसी तरीके से आप पराठे को बना लें और इसे गर्मा गर्म सब्जियों के साथ सर्व करें। हमारा पराठा बिल्कुल बनके रेडी हो गया है। अब मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पर देखिए अच्छी तरीके से पलटते हुए पराठे को बना लिया है। मैं पास से दिखाती हूँ। अब मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पर पनीर टिक्का मसाले के साथ मैंने सर्व किया है। आपको जो मन हो दही के साथ, अचार के साथ, चाय के साथ, सब्जी के साथ, जिसके साथ मन करे उसके साथ सर्व करें। बहुत ही मुलायम और टेस्टी ये पराठा बनके तैयार हुआ है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है फ्रेंड। तो I hope आपको आज की मेरी रेसिपी मेथी पराठे की पसंद आई हो। तो लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें और बेल आइकॉन बटन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरी नई नई रेसिपी की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके।